इस वक्त हम मौजूद हैं मुज़फ़्फ़रनगर में। यहाँ पर इस जिले की बात करें तो विधानसभा की छह सीटें आती हैं। हर पार्टी अपनी अपनी जोर आजमाइश कर रही है और मुजफ्फरनगर की बात करें तो यहाँ पर चूंकि किसान भारी तादाद में है, जाट भारी तादाद में है, तो कुछ इस तरीके से समीकरण साधने की कोशिश तमाम पार्टियां कर रही हैं, लेकिन किसका जोर चलेगा ये आने वाला वक्त बताएगा। यहाँ हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, इनसे जरा बात करते हैं। Jayant Chaudhary पर बीजेपी बड़े डोरे डाल रही है, उसका क्या उन्हें कोई फायदा होगा? जयंत तो साफ कर चुके हैं कि वो उन्होंने मन बना लिया है कि वो गठबंधन में है और उन्हीं के प्रत्याशियों के लिए वो वोट मांगे।
मैम, पिछले एक वर्ष से धरना चला, किसान एक वर्ष धरने पर रहा है, तब ये बीजेपी कहाँ थी, तब अमित शाह कहाँ था? कल जो इन्होंने ड्रामा किया है, जो ढाई सौ लोग वहां थे, एक भी लोग यहाँ के जिम्मेदार लोग, कोई किसान नहीं पहुंचा। वो उनके अपने लोग थे बीजेपी के, जो मंत्री से संबंध रखते हैं, पर्सनल लोग, उन्होंने ढाई सौ लोग वहां बुलाकर एक जाट समाज का गलत मैसेज दिया। जाट समाज उनके साथ बिल्कुल नहीं और खासकर किसान समाज। और जाट समाज एक खाली एक बिरादरी नहीं, ये दस बिरादरियों को जोड़कर लेके चलती है। इसके साथ कश्यप हैं, कुम्हार हैं, सैनी है, हर बिरादरी को साथ रखते हैं जो किसान।
मीटिंग में उस मीटिंग में ये बात भी कही गई कि नहीं नहीं जाटों के हितैषी तो हम ही हैं, बीजेपी की जो बैठक हुई थी। जाट क्या ये मानते?
जी मैं आप मैं आपको बताना चाहूंगा, वहाँ जो चुनिंदा लोग बुलाए ना, मेरे भाई ने बताया अभी विकास ने, वो सब उनके चट्टे बट्टे थे, नजदीक रहने वाले। वो उनको किसी को ठेकेदार बना रखा, किसी को उन्होंने मिट्टी का काम दिलवा रखा, किसी के उन्होंने प्लांट चलवा रखे, तो ताकि उन पर छापे वापे न पड़े अधिक उसका आई करके इनकम टैक्स के। वो सब वो लोग हैं, उनमें ना तो कोई किसान था ना कोई जाट नेता था, एक भी नहीं है हमारे यहाँ का कोई।
आपको बता दें, Jayant Chaudhary जब प्रचार के लिए उतरे हैं तो वो हर सभा से ये साफ तौर पर कह रहे हैं कि बीजेपी के ऑफर से उनको कोई फर्क नहीं पड़ता, बीजेपी के मन में डर है इसलिए बार बार वो इस तरीके की बातें कर रहे हैं। आप भी इससे ताल्लुक रखते हैं, इससे इत्तेफाक रखते हैं कि वो कह रहे हैं कि डर है इसलिए कहा जा रहा है कि जयंत मेरे साथ?
जी जी बिल्कुल डर है, उन्हें लग रहा है उन, ये सब वोटिंग के टाइम पे हो रहा है, ऐसा उन्होंने पहले क्यों नहीं बोला? बॉर्डर पे एक साल तक किसान रहा, 700 किसान शहीद हुए वहां पे, तब तो उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की कि हम किसानों से मिल रहे हैं। प्रधानमंत्री जी को देख लो आप, उन्होंने कभी नहीं बोला किसानों के प्रति, कभी कोई संवाद नहीं रखा अपना, बाद में कह रहे हैं कि।
यहाँ पर जो बिखराव हुआ इससे पहले के चुनाव में, उसका फायदा कहीं ना कहीं बीजेपी को हुआ। इस बार बिखराव नहीं होगा, इस बात को कैसे कहा जा सकता
ए, ए, सबसे पहले तो ये बात है कि कितनी महंगाई है, गन्ना भुगतान है, गन्ने का जो रेट है वो केवल कितना बढ़ा है इन्होंने, पच्चीस पैसे किलो। किसान इतना इनसे दुखी हो चुका था, सब मजदूर इनसे दुखी हो चुका, सब इनके जुमले हैं और कहते हैं कि जो भी बोलते थे पहले वो जुमले हैं इनके।
है? तो कल की बैठक का कोई असर नहीं पड़ेगा आप लोग पर?
कोई असर नहीं पड़ेगा इसमें जो है।
अगर मुद्दों की बात करें यहाँ पर तो देखा जाता है कि ध्रुवीकरण की कोशिश होती है, चाहे वो जातीय समीकरण साधने की कोशिश हो। मुद्दे ऐसे कौन से हैं जिससे रालोद और सपा का गठबंधन मजबूत होता है और बीजेपी पिछड़ती आपको नजर आती है?
पहली बात तो यह है कि यहाँ से जितने भी किसान हैं, किसान या मजदूर है, वे सब समझ चुके हैं BJP को, और कोई भी आदमी ये कुछ भी अपना मुद्दा लेगा उस पर कोई भी तैयार नहीं है। सब लोग बाग गठबंधन के साथ है।
कहा यह भी जा रहा था कि यहाँ पर SP और RLD गठबंधन ने तमाम जब हिंदू उम्मीदवार उतारे तो उससे कुछ हद तक नाराजगी थी, क्या उसका नुकसान होगा?
बिल्कुल कोई नाराजगी नहीं है। हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और सपा के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने जो कैंडिडेट तय करे अपनी बहुत अच्छी सोच समझ और विचार करके सब नेताओं से तब फाइनल करे। रही नाराजगी, मान लिया हम चार आदमी टिकट मांग रहे, थोड़ी थोड़ी रहते एक दो दिन, हम भी नाराज रहे, आज खुश हैं, Jayant Chaudhary के साथ हैं सब। गलत तो नहीं कह रहा जी, बताओ।
जाट किसकी ठाट कराने वाले हैं?
जाट केवल Jayant Chaudhary के साथ है, गठबंधन के साथ है। रही अमित शाह जी की बात, अमित शाह जी ने कल जाट नेताओं को बुलाया। वे जाट नेता नहीं थे, वे इनके बूथ अध्यक्ष बूथ अध्यक्ष से, वार्ड अध्यक्ष से, वार्ड मेंबर थे, वे अपने लोगों को ले गए हैं वहाँ। जाट कोई नहीं गया। आप फील्ड में उतर के देखिए, किसान जो परेशान है, गन्ने के भुगतान से परेशान है। किसान जब 700 किसान बॉर्डर पर मरे, जब अमित शाह कहाँ थे? मोदी जी ने एक शब्द नहीं कहा। जब तो चोर, लुटेरे, मक्कार सब कह दिया। अब जाट याद आ रहे हैं इनको चुनाव के टाइम। जाट सिर्फ चौधरी चरण सिंह वादी हैं और Jayant Chaudhary के साथ हैं।
देखिए, कुल मिलाकर मुजफ्फरनगर में अगर हम बात करें तो यहाँ पर जाटों का कहना है कि कल जो बैठक हुई BJP कार्यालय में उसमें तो कोई जाट पहुंचा ही नहीं, वो तमाम इनके नेता कार्यकर्ता थे जिनको बुलाकर पूरा माहौल क्रिएट किया गया। कुल मिलाकर मुजफ्फरनगर में अगर आप देखेंगे तो Jayant Chaudhary का प्रचार जोर शोर से चल रहा है और उनके साथ चल रहे तमाम लोगों का ये मानना है कि पिछली बार जो वोटों का बिखराव हुआ था जिससे RLD को नुकसान हुआ था पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, इस बार सभी एकजुट है और उसका नुकसान होगा BJP को। कैमरा पर्सन मनोज अधिकारी के साथ प्रतिमा मिश्रा, ABP news.
ABP news आपको रखे आगे।